यहाँ पर हम एक ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ पर ब्राउज़र में गूगल में सर्च करेंगे यहाँ पर N V S P portal, ये लिख के हम यहाँ पर सर्च कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको National Voters'Service Portal का ये ऑफिशियल लिंक दिखाई देने लगेगा यहाँ पर, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद में आपको इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देने लगेगा राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल का। उसके बाद में यहाँ पर हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे और इसे लॉगिन कर लेंगे। यहाँ पर हम अपना यूज़र नेम और पासवर्ड दर्ज करके लॉगिन कर लेंगे। यहाँ नीचे बॉक्स में हम ये कैप्चा कोड फिल कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम लॉगिन पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर इस तरह का आपको इंटरफेस दिखाई देने लगेगा। उसके बाद में यहाँ पर हम रजिस्टर एज न्यू इलेक्टर या वोटर, यहाँ पर हम क्लिक करके नया रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद में अगला पेज यहाँ पर इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पर हम फॉर्म नंबर छः यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हम भाषा चेंज कर लेंगे, हिंदी इंग्लिश जो भी भाषा आपको रखना है। तो चलिए हम यहाँ पर हिंदी सेट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम राज्य सेलेक्ट करेंगे, जिस भी राज्य के आप निवासी हैं वो राज्य हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर राज्य सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में आप आवेदक का ज़िला सेलेक्ट करेंगे, जिस भी ज़िले में आप रहते हैं या आप वहाँ के निवासी हैं वो ज़िला हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में संसदीय क्षेत्र यानी कि विधानसभा क्षेत्र सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका विधानसभा क्षेत्र लगता है वो सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर पर्सनल डिटेल फिल करेंगे, तो आवेदक का फर्स्ट नेम दर्ज करेंगे यहाँ पर हम, और यदि उसका मिडिल नेम भी है तो मिडिल नेम भी फर्स्ट नेम में ही दर्ज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर मिडिल नेम और फर्स्ट नेम दर्ज कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे केस में मिडिल नेम नहीं है तो फर्स्ट नेम ही हम दर्ज कर लेंगे। हिंदी में ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद में सरनेम दर्ज करेंगे, ये भी हिंदी में ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद में आवेदक के नातेदार का नाम, तो हम रिलेशन का नाम दर्ज करेंगे यहाँ पर, जैसे फादर्स या हस्बैंड, तो वो हम यहाँ पर लिख लेंगे। नाम हिंदी में आ जाएगा ऑटोमेटिक। उसके बाद में उपनाम दर्ज करेंगे, यदि सरनेम है तो वो भी हम दर्ज कर लेंगे यहाँ पर। उसके बाद में संबंध का प्रकार, वो हम सेलेक्ट करेंगे, क्या रिलेशन है वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में मोबाइल नंबर, चलिए हम यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं। यदि आपका मोबाइल नंबर स्वयं का नहीं है तो आप अपने रिले-, रिलेटिव का भी दे सकते हैं। ईमेल आईडी, यहाँ पर हम ईमेल आईडी दर्ज कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आधार संख्या दर्ज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर आवेदक की आधार नंबर एंटर कर लेते हैं। उसके बाद में आवेदक का लिंक सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल जो भी है वो सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर जन्मतिथि सेलेक्ट कर लेंगे हम इस कैलेंडर से। तो चलिए हम यहाँ पर आवेदक की जन्मतिथि सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद में मंथ सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, और यहाँ पर डे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आयु के सबूत के रूप में प्रस्तुत दस्तावेज की स्वप्रमाणित प्रति अपलोड यहाँ पर हम करेंगे। तो यहाँ पर आपके पास में जो भी दस्तावेज है वो हम सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी दस्तावेज आप अपलोड कर रहे हैं। तो चलिए हम यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं।
उसके बाद में यहाँ चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ से दस्तावेज़ को सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर हम वर्तमान साधारण निवास का पूरा पता दर्ज करेंगे। तो यहाँ पर हम पूरा पता दर्ज कर लेते हैं। यहाँ पर हम मकान नंबर या अपार्टमेंट नंबर जो भी है वो हम दर्ज कर लेंगे। उसके बाद में गली, क्षेत्र या स्थानीय या मोहल्ला, यदि मोहल्ला है तो वो दर्ज कर लेंगे हम उसका नाम। उसके बाद में नगर या गांव का नाम दर्ज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर दर्ज कर लेते हैं। हिंदी में ऑटोमेटिक ही आ जाएगा ये। उसके बाद में नगर या गांव का नाम यहाँ पर हम दर्ज करेंगे। फिर अगले वाले कॉलम में डाकघर का नाम दर्ज करेंगे हम। तो चलिए हम यहाँ पर डाकघर का नाम दर्ज कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर तहसील, तालुका या मंडल का नाम दर्ज करेंगे। तो यहाँ पर हम तहसील का नाम दर्ज कर लेते हैं। उसके बाद में हिंदी में ऑटोमेटिक यहाँ पर ट्रांसलेट होके आ जाएगा। उसके बाद में पिन कोड दर्ज करेंगे, एरिया पिन कोड। नीचे स्क्रॉल करेंगे पेज को और यहाँ पर हम आवेदक के रिलेशन से संबंधित डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे आप, जैसे फादर्स का, मदर्स का या पति पत्नी किसी का भी है तो हम चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और हम दस्तावेज़ सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दस्तावेज़ का प्रकार सेलेक्ट करेंगे, आधार कार्ड है या इनमें से भी कोई और दस्तावेज़ है, और यदि कोई अदर दस्तावेज़ है तो अदर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर उस दस्तावेज़ का नाम नाम लिख लेंगे कि आपने क्या दस्तावेज़ सेलेक्ट किया है। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर वोटर आईडी, हमने voter आईडी सेलेक्ट करी है। उसके बाद में यहाँ पर हम अपलोड फोटोग्राफ, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और फ़ोटो अपलोड करेंगे। उसके बाद में यहाँ से अलग से एक पॉपअप विंडो खुलेगी। यहाँ पर आप फ़ोटो अपलोड करने के कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, इस प्रकार से आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। चलिए हम इसे यहाँ से क्लोज कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और फ़ोटो अपलोड कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर फ़ोटो का प्रीव्यू दिखाई देने लगेगा। यहाँ पर आप ड्रैग कर सके कर सकते हैं और माउस से स्क्रॉल करके जूम आउट जूम इन करके आप इस सर्कल के अंदर लाकर एडजस्ट कर लेंगे। तो चलिए हम इसे एडजस्ट कर लेते हैं। उसके बाद में गेट प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप प्रीव्यू दिखाई देने लगेगा। सेव पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दिव्यांगता की यदि श्रेणी है तो वो सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं है तो इसे खाली ही रहने देंगे। उसके बाद में परिवार के सदस्य का नाम यहाँ पर हम दर्ज करेंगे जिसका हमने डॉक्यूमेंट्स लगाया है। तो चलिए हम यहाँ पर नाम दर्ज कर लेते हैं। उसके बाद में आवेदक के साथ क्या संबंध है वो हम सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, और यहाँ पर उसका इपिक आईडी नंबर दर्ज करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर इपिक आईडी दर्ज कर लेंगे, यानी voter आईडी नंबर यहाँ पर हम दर्ज कर लेंगे परिवार के सदस्य का। उसके बाद में यहाँ पर हम गांव का नाम दर्ज कर लेंगे, यानी जन्म स्थान। आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है वैसे, यदि आपको पता नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद में राज्य का नाम सेलेक्ट करेंगे हम।
तो चलिए हम यहाँ पर राज्य का नाम सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में ज़िला सेलेक्ट करेंगे। राज्य सेलेक्ट कर लेते हैं हम यहाँ पर कि किस राज्य में आपका जन्म हुआ है। उसके बाद में यहाँ पर हम ज़िला सेलेक्ट कर लेंगे जिस भी ज़िले में आपका जन्म हुआ है। उसके बाद में नीचे आएंगे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर दिनांक, वो दिनांक सेलेक्ट करेंगे जिस दिनांक से आप उपयुक्त पते पर निवास कर रहे हैं। तो हम दिनांक सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर स्थान दर्ज कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर स्थान दर्ज कर लेते हैं और यहाँ पर ये कैप्चा कोड फिल कर लेंगे, सेम वैसा का वैसा ही जो इस बॉक्स में दिखाया गया है। तो चलिए हम कैप्चा कोड फिल कर लिया हमने। उसके बाद हम प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका फॉर्म का प्रीव्यू दिखाई देने लगेगा। यहाँ प्रिंट ऑप्शन पर हम क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल लेंगे एक बार। तो चलिए यहाँ पर हम प्रिंट पर क्लिक कर लेते हैं और इसका प्रिंट आउट निकाल लेते हैं। इसे यहाँ से क्लोज कर देंगे। उसके बाद में नीचे आएंगे और यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर शो होगा। आप इसे नोट कर लीजिए, बाद में ये ट्रैकिंग ट्रैक करने में काम आएगा। तो चलिए हम इसे नोट कर लेते हैं। और यदि आपका इसका स्टेटस चेक करना है तो यहाँ पर आप ट्रैक स्टेटस, यहाँ पर आप क्लिक करके इसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर राज्य सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर राज्य सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर वो रेफरेंस नंबर दर्ज करेंगे जो हाल ही में हमने फाइंड आउट किया था। उसके बाद हम ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप स्टेटस देख सकते हैं। इस प्रकार से आप आपका आवेदन स्वीकार होगा। सबसे पहले सबमिट हुआ, उसके बाद बी एल ओ अपॉइंटमेंट होगा, उसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन और उसके बाद में एक्सेप्ट। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस।